आपके साथ कभी भी ऐसा हुआ है कि आपने कुछ करने का, कुछ बड़ा सा अचीव करने का ट्राइ किया हो, उसके उपर बहुत काम भी किया हो, पर वो हमेशा बाकी रह जाए। And does this happen to you every damn time? Then this video is just for you. Hi, my name is R.J. Vashist and welcome to my YouTube channel. In this 2-minute Tuesday video, मैं बात करूँगा टीपे टीपे सरोर बंधाय की. That's a Gujarati कहावच जिसका meaning होता है, छोटी-छोटी बूंदों से भी समंदर भर जाएगा. हम जब भी किसी टास्कों पूरा करने का सूचते हैं, तो हमेशा बहुत बढ़ा सूचते हैं. और फिर गिर जाते हैं. यानि की सिलेबस खतम नहीं होता. In fact, फिर्स चैटर भी खतम नहीं होता. Okay, enough of शाबदिक examples. Let me share a real life story with you. Just to stay fit, मैंने हर किसी की तरह जिम के membership ली. पहला दिन जिम में गया, मस्त exercise की. दूसरा दिन, same. तीसरा दिन, same. ऐसा करते-करते, पूरा महीना जम के exercise की. ए तो जिम में जाता है क्या? देख कैसा लगता थो नहीं है? हाँ भाई, उसी point पे आ रहा हूँ. So, एक मेहना जम के जिम गया, और उसके बाद एक छोटा सा break पर गया, और उसके बाद पूरा साल जिम नहीं गया. प्रोक्रास्टिनेशन जैसा हो गया ठीक है यार बाद में करते हैं ठीक है ना आज मूड नहीं है कल जाते हैं ऐसा करते करते पूरा साल जिम नहीं गया तब यह हिट किया कि जिम जाना पड़ेगा रेगुलरली जाना पड़ेगा क्यों क्यों कि पैसे भरे हैं मैनत के पैसे त और शे महीने रेंगिलर जाते हैं मैं छे दिन भी नहीं जा पाया था तो तभी मुझे ख्याल आया कि अगर मेरा टागेट 600 है तो 600 करता हूं तो भी उतना ही आता है यानि की मेरा फरस्ट टागेट था च्षे दिन का पहले छे दिनको अचीव करो उसके ऑड़ा सा बड़ा टागेट यानि की 10 डेस उतके बाद 20 लेज्टे यसे बहुरू कि और दाइब को यादत पढ़ जाएगा और बिल्कुल ऐसे ही कब चोटा टागेट अचीव होता जाएगा आपको पता नहीं चलेगा और उन्हीं सब छोटे चोटे टागेट को अचीव करते करते सब को मिला के कब बड़ा सा टागेट अचीव हो जाएगा that means 30 days in a row खतम हो जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा वैसे अभी तक मैंने 6 दिन का ही टागेट अचीव किया है next target is 10 days जो कि कल से शुरू होता है so hoping on a best so आज का जस्ट विचार ये है कि अगर आपको आपके target को अचीव करने में दिक्कत होती है तो उसी target को छोटे छोटे slabs में divide कर दो पहले छोटे target को अचीव करो फिर उसी target को थोड़ा सा बढ़ाओ और उसको अचीव करो और ऐसे ही आगे बढ़ो for example अगर दो ही महीने exams को बाकी है तो ऐसा मत सोचो कि यार जब एक वीक बाकी होगा ना तब जम के पढ़ाए करेंगे नहीं अभी से थोड़ा थोड़ा करके पढ़ना शुरू करो तो आगे जाके tension कम होगा simple और यह formula सिर्फ exams में काम नहीं लगता life के हर तरह के goals में काम लगता है आपको बस अपने इसाब से थोड़ा से modify करके उसको apply करना है that's it all right that's it from my side thank you so much for watching wait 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 thank you for waiting I hope कि आपको यह नया segment यह नया जस्टर विचार आपको पसंद आया होगा अगर आया है और प्लीज इट लाइक बटन ताकि पता चले कि देखने वालों में से कितनों को actual में पसंद आया है उसके साथ साथ ही बताइए कि कौन से concepts को मैं two minute Tuesday में feature कर सकता हूं तो comment box में लिखते रहे है और उसके साथ साथ subscribe to my channel अगर अभी तक नहीं किया है तो और अगर कर दिया है और प्रेस तब बैल आइकन इसी बाद के साथ मैं चलता अपनी गली see you in the next video keep muskura na bye